जय हिंद, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Onlinegkgs Classes में। Onlinegkgs Classes जो है आपको जीके और जीएस से रिलेटेड टॉपिक्स पे ट्रिक प्रोवाइड करवाता है। तो आज ना ही जीके है और ना ही जी जीएस है, आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही बेहतर टॉपिक्स है और वो है इंग्लिश के चैप्टर और राइटर नेम। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स उन लोगों के लिए है जो बिहार बोर्ड के क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं और टू 2022 में फाइनल एग्जाम देने वाले हैं, क्योंकि इससे प्रश्न पाँच नंबर के मैच करने के लिए, यानी कि मिलान में मैच राइटर नेम और चैप्टर नेम मिलान करने वाला पाँच नंबर के आता है और ऑब्जेक्टिव में पाँच नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं कि कौन से चैप्टर के कौन से लेखक हैं। तो आज की इस वीडियो में, यानी कि दस मिनट के इस वीडियो में आपको जो है ये पूरा राइटर नेम और ये पूरा चैप्टर जो है दिमाग में फिट होने वाला है। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, शुरू से देखिए। याद नहीं हुआ कमेंट में आप कुछ भी लिख सकते हैं। तो चलिए पहले इस टॉपिक को याद करते हैं। तो देखिए क्या है, टॉपिक का नाम है कि English chapter name and writer name class tenth. पनोरमा जो किताब है उसी के चैप्टर हैं और ये राइटर नेम है, ठीक है। तो पहला है chapter the peace for living. The peace for living के राइटर हैं आर सी हटचिनसन। याद कैसे करेंगे? तो लिविंग, लिविंग मीन्स क्या होता है? रहना। लिविंग मीन्स रहना। आ हट मीन्स क्या होता है? हट झोपड़ी। तो रहता है सब कहाँ? रहना झोपड़िए में नहीं रहेगा जी, है कि नहीं? लिविंग हट झोपड़ी में रहना। आर सी हटचिनसन के कर द पीस फॉर लिविंग, इतना ही आपको याद रखना है। लिविंग कहाँ? हट में। हो गया याद। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए कि आने वाला वीडियो जो है आप तक जल्दी पहुंच सके और आप याद कर सकें। नेक्स्ट है me and the ecology beat. Me and the ecology beat ये सेकेंड चैप्टर है। प्रॉज यानी कहानी के आठ चैप्टर यहाँ तक हैं और उसके बाद जो है पोएट्री है, यानी कि कविता आठ है और कहानी आठ है, ठीक है। दूसरे चैप्टर है me and the ecology beat, इसके राइटर हैं जॉन लेक्सियू। अब याद कैसे करेंगे? मी, मी मतलब मैं, मैं जॉन कोई के नाम है, मैं और जॉन जो हूँ लेक्सियू, लेक्सियू को लक्स से रिलेट कीजिए, लक्स से का लक्स साबुन मैं लगाता हूँ। याद रखिए आप लोग, लक्स को साबुन आता है कि नहीं आता है? तो याद रखिए कि मैं, मैं और जॉन लक्स लेक्सियू लक्स साबुन यूज करते हैं, लक्स साबुन, समझ गए। मैं यानी मी और जॉन लक्स साबुन यूज करते हैं, यानी मी एंड इकोलॉजी बीट के राइटर कौन होंगे? लक्स से लेक्सक्यू, जॉन लेक्सक्यू, याद हो गया। अब नेक्स्ट है गिलू। गिलू तीसरा चैप्टर है, इसके राइटर कौन है? महादेवी वर्मा। गिलू के राइटर हैं महादेवी वर्मा। याद कैसे करेंगे? गिलू, गिलू देहात में वो कह, कहल जाता है गलई, गे, गेलू गेलू गेलू, माँ गेलू, माँ गेलू, माँ गेलू, यानी कि माँ गेलू यानी महादेवी वर्मा, गेलू यानी गिलू चैप्टर, गिलू चैप्टर नेम हो गया। माँ गेलू, माँ गेलू, माँ गेलो, माँ गेलो भी देहात के एगो भाषा है। माँ गेलू यानी महादेवी वर्मा गिलू चैप्टर, याद हो गया। अब नेक्स्ट है what is wrong with Indian film, इसका हिंदी का हो गया है भारतीय फिल्म में क्या, भारतीय फिल्म के साथ क्या गलत है। तो अब देखिए याद रखिए सत्यजीत रे, सत्यजीत रे जो है भारतीय फिल्म। अब एगो अरिजीत सिंह के गाना सुने हैं, अरिजीत, तो ओकरे से नाम रिलेट कीजिए सत्यजीत, वो नहीं याद होता है तो इंडियन फिल्म, इंडियन फिल्म जो है सत्य घटनाओं पे बनता है, सत्य घटनाओं पे जो है इंडियन फिल्म बनता है। महेंद्र सिंह धोनी फिल्म सत्य घटना पे है कि नहीं है? तो ऐसे ही जो है इंडियन फिल्म जो है सत्य घटनाओं पे, सत्यजीत रे इंडियन फिल्म देखिएगा चैप्टर नेम में, असत्य घटना यानी कि सत्यजीत रे उसके जो है writer name, Indian film Satyajit Ray. अब पांचवा हो गया एक्सेप्टेंस स्पीच, इसके राइटर कौन है? आंग सान सू की। याद कैसे करेंगे? स्पीच मतलब क्या होता है? स्पीच मतलब भाषण। अब भाषण आपको नहीं समझ में आएगा तो क्या करिएगा, आऊ बाऊ का बकले है, आन सान सू की, आन सान सू की, आन सान आऊ बाऊ का बकले है, भाषण हमको समझ नहीं आ रहा है। इंग्लिश में स्पीच दे रहा है, एक्सेप्टेंस स्पीच, स्पीच दे रहा है आऊ बाऊ का तो आन सान सू की, याद हो गया, आऊ बाऊ आन सान सू की का तो स्पीच दे रहा है आन सान सू की, आऊ बाऊ स्पीच दे रहा है, एक्सेप्टेंस स्पीच का हो गया आन सान सू की। अब नेक्स्ट है वंस ओपन ए टाइम, कैसे याद करेंगे? Toni Morrison, once upon a time यानी कि एक बार जो है खोल दीजिए समय, याद र-, ए वन टाइम, ए टाइम यानी कि एक समय। टोनी मॉरिसन, टोनी मॉरिसन एक समय आएगा कि हम लोग जो हैं टोनी कक्कर से मिलेंगे। टोनी कक्कर का है? गायक है। एक समय ऐसा आएगा वन टाइम कि टोनी मॉरिसन, टोनी मरेंगे और चाहे हम लोग टोनी कक्कर से मिलेंगे, है कि नहीं? याद कैसे करेंगे? One time Toni Morrison, one time Toni Morrison, एक समय जो है हम लोग देखेंगे कि टोनी मर गया, याद हो गया, एक समय देखेंगे one time Toni Morrison, Tony मर गया।
अब नेक्स्ट है the unity of Indian culture. अब unity of Indian culture, Indian culture मतलब क्या होता है? भारतीय संस्कृति। भारतीय संस्कृति में हम लोग कबीर के बारे में नहीं पढ़े हैं, हुमायूं के बारे में नहीं पढ़े हैं। इंडियन कल्चर में क्या पढ़ते हैं हम लोग? हुमायूं, कबीर, यही सबने, कालिदास, यही सबने पढ़ते हैं। तो देखिएगा इंडियन कल्चर, मार दीजिएगा हुमायूं या कबीर। हुमायूं कबीर एक राइटर नेम होगा इंडियन कल्चर के, the unity of Indian culture, याद हुआ। अब नेक्स्ट है little girl wiser than the man. Little girl याद रखिएगा, लिटिल गर्ल यानी कि छोटी लड़की। लियो टोल्स्टॉय, कोई ले रहा है तो उसको टोल स्टोय, टोल्स्टॉय, देखिए टोय, टोय मतलब खिलौना। तो आप जो है कोई छोटी लड़की को, लिटिल गर्ल को लीजिएगा तो उसको टोय नहीं दीजिएगा, खिलौना नहीं दीजिएगा। तो little girl Tolstoy, Tolstoy, little girl wiser than men, तो टोल्स्टॉय, टोय नहीं दीजिएगा, खिलौना नहीं दीजिएगा, याद हो गया। हम बड़ी सिंपल है, आप ऐसे ही मेरे साथ जुड़े रहिए। अगर इस वीडियो पे जो है सौ लाइक आ जाता है, वादा है आपसे कि हम हर एक हर एक विषय का जो है राइटर नेम का जो है हम ट्रिक बनाएंगे। अब नेक्स्ट है, अब हम लोग जो है पोएट्री में चलते हैं। तो देखिए पहला है गॉड मेड द कंट्री, याद कैसे करेंगे? विलियम काउपर, विलियम काउपर। अब देखिए इसमें है गॉड, गॉड, अब यहाँ पे जो है काऊ। भारत में काऊ को क्या कहा जाता है? माता, गॉड, भगवान, है कि नहीं? का गाय माता, गाय काऊ माथा, याद हुआ? ऐसे भी याद करेंगे, गॉड आए काऊ पर यानी गाय पर, काऊ गॉड, गॉड देखिएगा आ काऊ पर, काऊ पर गॉड जो है का पाए हैं? काऊ पर। भगवान जो है गाय पाए हैं, है कि नहीं है? तो काऊ पर विलियम काउपर जो कौन हो गए? God, God made the country, याद हो गया। गॉड मेड द कंट्री के कौन हो गए राइटर? काऊ पर, यानी कि गॉड कौन है? गाय, गाय माता, काऊ माता, काय काऊ गॉड, याद हो गया। अब नेक्स्ट है ode on saluted, ode on saluted Alexander Pope, Alexander Pope, याद कैसे करेंगे? देखिए सोल्यूटेड, सोल्यूटेड को सैल्यूट से याद कीजिए। सैल्यूट, सैल्यूट मीन्स क्या होता है? ऐसे सैल्यूट हम लोग नहीं देते हैं सैल्यूट। तो पंद्रह अगस्त में कभी टीवी पे देखे हैं सैल्यूट वाला, पो पे पो पे बजवा एगो बजैत रहता है, सैल्यूट, सैल्यूट देता है सब ऐसे। हमारे भारतीय सेना जो है इसे सैल्यूट देते हैं, अब पो पे वही में एगो बजैत रहता है। तो सैल्यूट के क्या हो गया? पो पे, पो पे। अलेक्जेंडर पोपे कौन हो गए? On ode on salute chapter के लेखक अलेक्जेंडर पोपे, याद हुआ। अब नेक्स्ट है polythene bag, polythene bag.
एक राइटर हैं दुर्गा प्रसाद पंडा। दुर्गा प्रसाद पंडा जो है के कर हैं पॉलिथीन बैग के। अब याद कैसे करेंगे? दुर्गा प्रसाद, दुर्गा प्रसाद यानी दुर्गा माता के पूजा में जो प्रसाद बंटता है वो काम में पॉलिथीन बैग। पॉलिथीन मतलब क्या हुआ? पियरका चिमकिया में प्रसादी कभी लिए हैं? पियरका चिमकिया पॉलिथीन बैग में। दुर्गा प्रसाद, दुर्गा जी के प्रसाद पियरका चिमकिया में पॉलिथीन बैग में मिलता है। याद हुआ? दुर्गा प्रसाद पॉलिथीन बैग, दुर्गा जी के प्रसाद पॉलिथीन बैग में पियरका चिमकिया में मिलता है। याद हो जाना चाहिए, polythene bag, Durga Prasad Panda. Next है thinner than a crescent. Thinner than a crescent के लेफ्ट राइटर हैं विद्यापति। अब याद कैसे करेंगे, आइए। थिनर, थिनर मतलब थूर दो, थिनर मतलब थूर दो, कहला विद्याला, विद्याला कोई नहीं पढ़ेगा तो हम लोग क्या कहते हैं कि उसको थूर दीजिए, थिनर साफ कर दीजिए उसे, एकदम साफ कर दीजिए। थिनर साफ ही करे लाता है, तो थिनर विद्या के लिए जो है थिनर थूर दीजिए, साफ कर दीजिए, थिनर विद्यापति, थिनर विद्यापति, थूर दीजिए किसके लिए? विद्या के लिए। विद्या नहीं पड़ेगा तो क्या करेंगे? थूर देंगे, साफ कर देंगे उसको। अब नेक्स्ट है the empty hut. The empty hut के हैं पेरिसेमी थूरन, पेरिसिमी थूरन। एगो आओ देखिए, द एम्प्टी हट यानी कि दिल खाली, दिल खाली है तो ओकरा रखे से कुछ फायदा है? ओकरो थूरन, थूर दीजिए, ओकरो थूर दीजिए, ओकरो। देखिए अगर कोई विद्या नहीं हासिल करे तो उसे जो है एकदम साफ कर दीजिए, साफ थिनर से साफ कर दीजिए। आ अगर आप the empty heart, empty heart दिल खाली है तो ओकरा जो है थूरन, थूर दीजिए, थूर दीजिए, का काम के है वो दिल खाली है, थूर दीजिए, थूरन। नेक्स्ट है कोल, कोल, कोल मतलब कोयला, कोल मतलब कोयला। अब कोयला जो है पुराना रहे चाहे नया, पुराना, पूरन सिंह, कोयला पुराना नहीं चीज जी, कहिए से खनन में से निकल रहता है। तो कोल पूरन सिंह पुराना है, कोयला का है पुराना है, आज से वो है, हम नहीं थे उसी समय से कोयला जल रहा है। पूरन सिंह कोयला जो है पुराना है। कोल चैप्टर के राइटर कौन हो गए? पूरन सिंह, कोयला पुराना है। नेक्स्ट है the sleeping porter. The sleeping porter के जो राइटर हैं लक्ष्मी प्रसाद देवकोटा, लक्ष्मी प्रसाद देवकोटा। याद कैसे करेंगे? अब स्लीपिंग, अब दिन भर जो सुतल रहेगा ओकरा भी लक्ष्मी जी आएंगे। बताइए, जो दिन भर सूत के खा रहा है पी रहा है ओकरा भी लक्ष्मी जी आएंगे। मेहनत कीजिए तब जो है आपके घर में लक्ष्मी आएंगे। मेहनत कीजिए, यानी स्लीपिंग, सोए वाला के लक्ष्मी नहीं आता है, नहीं आता है, सोए वाला के लक्ष्मी नहीं आता है, तो स्लीपिंग लक्ष्मी नहीं आएगा। याद हो गया, लक्ष्मी प्रसाद देवकोटा। और लक्ष्मी प्रसाद याद रखिएगा, देवको इसके हैं स्लीपिंग, अगर आप सोइएगा तो लक्ष्मी नहीं आएगा, लेकिन दुर्गा जी के प्रसाद काची में मिलेगा, पोलिथीन बैग में, यानी पोलिथीन बैग के राइटर कौन हो गए? दुर्गा प्रसाद। नेक्स्ट है मार्था, मार्था वाल्टर डेला मारे जो हैं इसके राइटर हैं मार्था के। अब मार्था मारा था काची ढेला पानी में, मार्था मारा था ढेला पानी में, वाटर में जो है मार्था मारा था वाटर डेला मारे, यानी कि वाटर में ढेला मारा था। मार्था चैप्टर के राइटर कौन हो गए? वाटर डेला मारे। अब जो है हम आशा नहीं पूरा विश्वास करते हैं कि आपको इस video के माध्यम से इंग्लिश चैप्टर के राइटर नेम और चैप्टर नेम क्लास 10th के आपको जबान पे याद हो गए होंगे। आप अगर देखेंगे और उसका आंसर जो है आप मार देंगे। तो आज के इस video से आप बहुत कुछ सीखे हैं और सीखे हैं तब जो है इस video को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बताइए कि ये जो है वीडियोस का कौन सा ट्रिक जो है आपको बेटर लगा और इससे रिलेटेड आप कौन से टॉपिक्स पे ट्रिक चाहते हैं वो भी हमें बताइएगा। सो गाइस, यहाँ तक देखे हैं video तो video देखने के लिए मेरे तरफ से थैंक यू।